तो दोस्तों अगर आप अपने Galaxy S4 में अगर कोई स्टोक रोम से हटकर कस्टम रोम इंस्टॉल करना चाते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए आज हम इसमें एक अलग कस्टम रोम जो की Note 7 की रोम है वो इंस्टॉल करेंगे तो मैं हूँ अभी नव और आप देख रहे हैं डी जी क्यान तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हमें जो है पुराने OS को वाइप करने के लिए हम वाइप में जाएंगे और उससे पहले मैं आपको बता दूँ मैंने इसमें TWRP की रिकवरी इंस्टॉल कर रखी है और फिर उसके बाद हम जो है इसकी रिकवरी मोड में जाने के लिए वॉल्यूम अब बटन पावर बटन और होम बटन तीनों को एक साथ दबाके रिकवरी मोड में आ जाएंगे उसके बाद हम वाइप में जाके एडवान स्वाइप में जाके नहीं होए यूस्प यूट जी को हम अन्किक कर देंगे डेल्विक एच कैच सिस्टम डाटा और इन सभी को हम जो है वाइप कर देंगे बिकाज इन सभी पार्टिशन में ही पुराना ओएस और उसका डाटा सेव रहता है तो हम इन सभी को वाइप कर देंगे स्वाइप करके यह वाइपिंग स्टार्ट ओ चुकी है और इसमें जो है मैं जो इंस्टॉलेशन कर रहा हूं रॉम की वो कर रहा हूं यूएसपी ओटीजी के तो फैंडराइब के तुरू तो वह भी हम देखेंगे कि यूएसब ओटीजी के तुरू इंस्टॉलेशन होती है कि नहीं बाद मैंने इसमें जो है फ्लाइट फ्लाइट की एंसेवन थीम की जो रो में वो डाल रखी है इसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोइड कर दूंगा यह बस हमें इस पर क्लिक करना है और स्वाइब टू कन्फर्म फ्लैश करना है तो स्वाइब टू और इसकी फ्लैशिंग स्टार्ट हो चुकी है और अभी कुछ ओप्शन्स पूछेगा फिर उस ओप्शन्स को हमें यह रेखिए नोट सेवन थीम फास्ट लाइट तो यह हमें जैनरिक अन्थीम अरोमा इंस्टॉलर यूज करना है अगर हम कोई और भी करना चाहें तो वो हम लुक्रत करना हम जैसे अगर हम Mr. Whoever ilti में यूज का नचाहें तो हम जो है जनलिक मोड में इसको यूज करते हैं तो हम इसके लिए नेक्स्ट करेंगे जैनल इक मोड में English हम- deja6 करेंगे उसके बाद फिर इससे next नीकिस्ट प्रेंगे वाइट रोग वाईप करने की जुरॉट नहीं है नेक्स्ट कर देंगे आपको ब्लोटरने को जो आप जो होते हैं तो आप और टप करेंगे टो ड से रह स्टिंगे हीर्क स्लेक्ट क्लिक करेंगे तो इसे इंस्टोल होते क्लिक टाइम लगएगा तो अभी हम इसे फास्ट वार 핑 कर दे आ तो यह इंस्ट्रोलेशन कम्प्रीट हो चुकी है अब हम इसे सीधा नेक्स्ट करेंगे और रिबूट यूर डिवाइस नाओ पे क्लिक करेंगे और यह रिबूट हो रहा है अभी देखिए इसके बाद सेंग्सम का लोगो जो सेंग्सम का लोगो आता है वो आएगा जो रोम का लोगो है तो अभी इसे लोड होने में टाइम लगए दोस्तों तो मैं इसे भी फास्ट फास्ट कर देता हूं तो दोस्तों देखें इसमें यह जो रॉम है वह इंच्छोड हो चुकिए अब यह सेटड़ के लिये बूश रहा है तो से पहले हमें जो language है वह select करनी होंगी, तो language हमने English को UK की select कर लिया, start इसके बाद इसके बाद start इसके ब ben इसके बाद, next 00 γबन, jדי settings होती है हमने डिफॉल्ट छोड़के नेक्स्ट कर दिया हमने नेक्स्ट स्किप कर दिया हमने स्किप अब फिनिश कर दिया अब अब देखे दोस्तों यह जो रो में इसमें पूरी तर से इंस्ट्रॉल हो चुकी है और आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल जैसा कि नोट 7 की थीम है वो बिल्कुल इसकी थीम जो है मुल्टी विंडो यह सारी चीजें इसमें आ चुकी है और जैसे नोट 7 में होता है यह नोट 7 एच में होता है इस यह वो भी इसमें उप्छन आया हुआ है यह देखे लेकिन वैसे इसका कोई यूज नहीं है इस सेट में लेकिन फिर भी theme में आया हुआ है तो आज के लिए इतना ही दोस्तों आगे हम फिर कोई दूसरी theme इसमें कोई दूसरी custom room इंस्ट्रोल करेंगे तब हम दूसरी वीडियो बनाएंगे तब तक के लिए इतना ही प्लीज लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें और तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम